नमस्कार, CMN पर खास खबर देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ मुकेश महला खास खबर में आज बात करेंगे फैक्टरियों से निकलने वाले जहरीले धुएं की जिहां रामपूर के टैमरा गाउं में फैक्टरियों से जो धुआ निकल रहा है वो लोगों के लिए काफी नुकसान दायक सावित हो रहा है लोग गंभीर बीमारियों के शिकार हो रहे हैं साथ ही लोगों का कहना है कि वे काफी समय से प्रशासन से इस बारे में जिकर करके सुधार करने की मांग कर रहे हैं लेकिन उनकी सुनवाई अब तक नहीं हुई है प्रशानी जब से ये फैक्टरी पहले बोला था इनों फैक्टरी वालों ने भी हम इसको पानी को फिल्टर करके बेजेंगे नाले में लेकिन पहले एक दो साल लगबाग सही पानी आता रहा ले अब इतनी हालत खराव है कभी कभी इतनी शाम के टैम ना गोटन सी हो जाती है बदबो इतनी आती है और गाओं का नाम क्या है कौन से विखासखंड विखासखंड बिलासपूर जन्पद राम पर आपको वता दें कि नेजी फैक्टरियों से निकलने वाले परदूशन और धुए से शेत्रिय किसानों को भारी नुकसान से जूजना पड़ रहा है उनका कहना है कि वे फैक्टरियों से निकलने वाले जहरीले धुए की शिकायत कई बार अधिकारियों से कर चुके हैं लेगिन आज तक उनकी समझ्य का समधान नहीं हो पाया है जिस कारण उनकी पसलों को तो भारी नुकसान हो ही रहा है, साथ ही शेत्र के लोगों को स्वास्थे के रूप से गंबीर बिमारियां भी जगड रही है अश्में यहां पर कोई सुनभा नहीं है, अपना लिखा अपने हाथ से लिख लिख कर लिया दूसरा कोई बोला तो उनके लड़ाई प्रे चालू हो जाती है कौन लड़ता है यह जिन के हाथों में जादा है मंत्रियों कर अचा ही जो फैक्टरी हैụ इससे क्या परसाणी आ रही है इन को परसाणी जो बता रहे है वह उत परसानी थे दूह बता हैं वह सफाई कहीं ह及ना जाई सह कर peer अब शेत्रे किसानों ने मुख्य मंत्री को शिकायत पत्र भेज कर आरोप लगाया है कि बिलासपूर के आसपास थित खास कर नैनिताल हाईवे और केमरी मार पर दरजनों नीजी फैक्टरिया मौजूद हैं जिनमें से कुछ तो प्लाइवुड फैक्टरी हैं तो कुछ कामों के लिए लगाई गई हैं जिनमें रसायन और केमिकल का इस्तेमाल क किया जाता है फैक्टरियों से निकलने वाले धुआ पर्यावरण को तो दूशित कर ही रहा है और साथ-साथ आसपास के इलाकों में फसलों के लिए जो इस्तेमाल होने वाली मिट्टी है उसकी जाउख शमता को भी कम कर रहा है वहीं इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे समवादाता सफदर हसन फोन लाइन पर हमसे जूड़ चुके हैं हसन साब किस तरह के हालात हैं वहाँ पर फैक्टरियों से निकलने वाला धुआ कैसे परिशान कर रहा है किसानों को सर बताना चाहता हूं मिलास्बूल में एक टैमरा गाओं है वहीं पहाँ सर ये बीपिया नाम से एक फैक्टरी है तो वहाँ के ग्राउं बाच्यों का खेना इसका बराबर से जो गंदा पानी के लाला निकल रहा है उसी के गंदे पानी के नाने से जी तो ये किस कितने समय से जो है ऐसे हलात हैं वहाँ गाओंवालों के सामने असन साब तो ऐसे में जो वहां की हवा है पर्यावरन है और उपजाओ मिटी जहां पर किसान खेती करता है वहां पर भी फर्क पड़ रहा है किसी तरह का और अधिकारियों को जब इस बारे में आगा किया गया स्थानी लोगों द्वारा अजन साब तो किस तरह की प्रतिकरिया आई आपने काया कि कुछ समय के लिए तो फिल्टर पानी का उन्हें दिया गया सायोग लेकिन उसके बाद वह भी बंद कर दिया गया क्या प्रशासन की नजर के सामने इस सब चीजे उन्हें नजर नहीं आ रही है दिखने रही है जी बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए तो किस तरह के हलात हैं आपने जाना कि लोगों ने शिकायत भी किये है उच अदिकारियों तक अपनी बात पहुँचाने की कोशिश भी किये और पिछले दो साल से वो इसी हलात में जी रहे हैं जहां पर सांस लेना भी मुश्किल है उपजाओ शमता एक तरफ कम हो रही है और हैंड पंप से जो पीने का पानी है वहां से भी दूशित पानी आ रहा है इतनी मजबूरियों के बावजूद बीजबे जानकारी प्रशासने कदिकारियों को स्थानी लोगों द्वारा दी गई तो अब तक कारवाई क्यों नहीं हुई है और कारवाई के नाम पर नजरें इस तरफ भी इनायत करें फैक्टरियों से जो केमिकल धुआ और जितने भी रसायन निकल रहे हैं उन्हें या तो आप कंट्रोल करें और वहां पर रहने वाले लोगों के जीवन को थोड़ा सहूलियत भरा करने की कोशिश करें इस बिलेटर में फिलाल इतना ही